हलो एवरिवान गुद मॉर्निंग अल आफ यू आफ यूट्यूब चैनल गाइज मैं कल आप लगों के लिए एक एक्सराइज का वीडियो लेकर आई थी जिसमें मैंने आपको डाइप कांड दिया था और एक्सराइज भी दी थी और मैंने आपको बोला था कि अगर आप इस है आज हम करेंगे सिंपल सिंपल सी एक्सराइज जिसको आप घर पे करके ही अपने लाव हैंडल्स तो बिल्कुल खतम कर सकते हैं इसके लिए कोई जरुफरी निया कि आपको जिम जाना है बस एक चीज का ध्यान दखना है आपको कि आपको मीठा अवाइट करना है तली हु आपकी डाइट का भी इंपोर्टेंट रोल होता है आपकी बॉड़ी को शेप में लाने में तो अच्छी डाइट लीजिए उसके साथ करते हैं आज की एक्सराइज जो आपको बहुत बेस्ट रिजर्स देने वाली है तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वे स्टार्ट करते गर आपने अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और अगर आपको मेरे वीडियो से फायदा मिल रहा है तो मेरे वीडियो को लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपको और ज़burgh आचे रिजर्स मिनए और आपके सांसाथ आपके फैमली मेंबर्स और आपके फ्न d इस चैनल के साथ जूस सके और अपना वड़िस कर सके तो चलिए स्टार्ट पे हमारी आज की एक्सराइजे तो चलिए क्लिए सब्से पहले से में एक रोड की जरुभत पड़ेगी प्लास्टिक की की स्टील की कोई भी रोड आपके घर पे पड़ी हो, आप इस्तमाल कर सकते हैं, इस तरह से अपने कंदों के पीछे रोड को रखें और हाथों के सहारे रोड को टिका लें, then आपको क्या करना है, एक साइड पे इस तरह से बेंड करना है, जब आप बेंड करें, तो आप मन में काउंट करें, एक से लेके 10 तक, और पूरी तरह से बेंड करें, पूरा जुकें, आपकी गर्दन बिल्कुल स्ट्रेट होनी चाहिए, बहुत ही ओसम एक्सराइज है, पूरे लाव हैंडल गायब कर देगी उची दिनों में, सिरफ 7-10 दिन के अंदर ही आपको रिज़ल्ट लेके जाएगा, अपनी बॉड़ी के अंदर, कि आपको अपनी पूरा जीन या जो भी वेस्टन कप्डे जो पूरे नहीं आरे, वो आपको पूरे आने शुरू हो जाएगे, तो इस तरह से जब भी आप हो करेंगे, तो इस तरह से आप अपने चार सेट कंप्लीट करेंगे, चली स्टार्ट करते हैं, आज की हमारी सेकिंड एक्सेसाइज जिसमें मैंने यहां पर एक प्लेट का इस्तमाल किया, आप चाहें तो एक फुट बाल का इस्तमाल कर सकते हैं, या एक धाई लिटर की वाट जिसको आपको पानी से भर लेना है, तो आपका जो वेट हो जाएगा, वो 5 kg हो जाएगा, और इस तरह से वेट को पकड़ते हुए, आपको एक साइड पे बेंड करना है, और होल्ड रखना है, उसके बाद आप सीधे आए, फिर दूसरी तरफ आप इस तरह से टर्न करें प इस एकसाइज को भी 20 ताइम्स रिपीट करना है, दोनों साइड पे और एक सेट लगाते हुए, आपको टोटल चार सेट इस एकसाइज के कम्प्लीट करने हैं, इस एकसाइज से आपका लव हैंडल तो खतम होगा ही होगा, इसी के साथ आपके ब्रा पर जो बलजिस बनते ह ब्रा के फैट के और आपका जो लोवर बैक पे आपका फैट दिखाई देता है, साइड पे वो भी आपका पूरी तरह से खतम हो जाएगा और आपको काफी अच्छे रिजल्ट इस एकसाइज से मिलने हैं, तो इस एकसाइज के भी आपको तीन से चार सेट लगाने ही होंग और आपको हर सेट में 20 रेपिटीशन कंप्लीट करने हैं, आपको इस बात का खासतोर पर ध्यान दखना है, और कोशिश कीजिए कि घर का बना हुआ खाना ही खाएं, चलिए अब बात करते हैं हमारी आज की थर्ड एकसाइज के बारे में, थर्ड एकसाइज में आपको इसी अब 5 kg करें उसे जादा आपको अवेलेबल हो, जितना भी हो नहीं तो वाटर बॉटल तो आपको यूज करनी ही है, और इस तरह से पकड़ते हुए आपको दोनों साइड पे बेंड करना है, जितना आप बेंड कर पाएं, थोड़ी देर के लिए होल्ड करें, उसके बाद सीधे हो जाएं, और फिर दूसरी तरफ आपको बेंड करना है, इससे आपको जो कमर का साइड का फैट है, वह काफी अच्छे से आपका रीड्यूज को और कुछ लोगों के जो ब्रा का स्टेप होता है, उसके नीचे की तरफ उनका फैट बनता है बल्जी दिखाई दिखा क्योंकि यह आपकी बॉड़ी है, और आप इसको एक मार खराब कर लेंगे तो आपके लिए इसको ठीक करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, चलिए बढ़ते हैं, आज की हमारी फोर्थ एक्सराइज की तरफ, इस एक्सराइज में अगेन वेट को पकड़ते हुए, आपको इस तरह से कोहनी से अपने घुटने को टच करना है, और इस तरह से टच करते हुए आपको 20 टाइमस एक तरफ और 20 टाइमस दूसरी तरफ रिपीट करते हुए आपको इसके 3 सेट लगाने हैँ गाईस, और यानि 60 टाइमस आप इस एक्सराइज को कम्प्रीट करेंगे, हर अगर आपके हाथों के नीची की स्किन लटकी हुई है, कुछ लोगों के हाथों की स्किन वेट लोज के बाद काफी लटक जाती है, तो उसमें भी आपको काफी अच्छा रिजल्ट देने वाली exercise है, तो जितनी भी exercise का मैं combination लेकर आई हूँ, अगर आप इसको तकरीबन 7 से 10 तक regular repeat करते हैं, तो आपको बहुत ही अच्छे results मिलेंगे, यह मेरा promise है आपसे, चलिए आज के next exercise के तरफ बढ़ते हैं, आपका एक पैर जो है, एक साइड पे turn आप करेंगे और दूसरा पैर बिल्कुल आपका सीधा रहेगा, और इस तरह से जुकते हुए आप अपने हाथ हाथ से अपने पैर को पूरी टरह से तच करेंगे, आप देखिए मेरा हाथ मेरे पैर को पूरा तच कर रहा है, इसी तरीके से आपको इस exercise को repeat करना है बीस बार और आपका एक हाथ उपर हवा में रहेगा, बिल्कुल सीधा, एक हाथ आपके पैर को तच करेगा, और आपको 10 second का hold रखना है, then again फिर से एक बार और repeat करते हैं, चली देखते हैं, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and last, ten, दूसरे साइड में आपको दिखा रही हूँ, मैंने पैर turn कर लिया, एक पैर मेरा बिल्कुल सीधा है, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten, again repeat करें, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten, again one more, one, two, three, four, five, six, seven, eight, मैंने 8 बार करके दिखाया, बट आपको 10 टाइम्स ही करना है, और इस exercise के आपको 4 sets लगाने हैं, और वो भी 20 repetitions के साथ ही आपको लगाने हैं, तो चलीए आप बात करते हैं, हमारी आज की जो next exercise जो की बहुत ही अच्छी exercise है, लाव हैंडल के लिए, फटा-फट से मैं एक मैट लेकर आती हूँ, पोजीशन ले लेती हूँ, खुटनों के बल बैठते हुए, आपको अपना एक पैर इस तरह से, साइड की तरफ लेकर जाना है, और आपको अपने हाथों को पकड़ते हु लेखना है और एक हाथ आपका हुआ में रहेगा, इसी तरह से आपको 10 से हओ रहना है हुटन करना है, यह पेर से ऊपर आना है, जब इ entra जाएगे तो दोनों हाथ पकड़ के निजीशे जाएंगे, यानी एक बार आपको आपको पैर से टच करना है, तो तो र seinen पी टों करते हुए बिलकुल नीचे और 10 सेकिंड तक आपने यहां पर भी होल्ड करना है और फिर अगेन ऊपर आना है दूसरी बार जब जाएंगे तो हाथ से पैर को टच करना है और दूसरा हाथ हवा में रहेगा और इसमें भी आपको दोनों तरफ बर्निंग संसेशन अपने कमर मे छ Diesel फील होगा और काफी अच्छे रिजल्टस मिलेंगे एक बार ओर करते हैं गायस चेली अब बारी है हमारी आज की नेक्स्ट एकसोसाइज की फटा पुजिशन सही करते हैं आपने कपड़े ठीक करते हैं और इस तरह से एकबार मैट द्oten लेज जाते हैं आपके पैरों के बीच में equal gap होना चाहिए और आपका हाथ आपकी eddy को touch करना चाहिए इस तरह से एक तरफ आएं और दूसरी तरफ जाएं ये एक repetition आपका बनेगा इससे आपको chest के जो नीचे आपका tummy है upper tummy यहाँ पर आपको pain फिल होगा आपको अपने core muscles को अगेज करना है और इसे के साथ आपको side पर भी काफी अच्छे results मिलेंगे आपका love handle पूरी तरह से गायब हो जाएंगे और आपको बहुत शांदा results मिलेंगे साथ से 10 दिन के अंदर यह आप अपने favorite कपड़े पहनना शुरू कर देंगे क्योंकि एक self confidence आप गेन कर लेंगे कि हां मेरे love handles पूरी तरह से खतम हो रहे हैं और मुझे बहुत अच्छे results मिल रहे हैं तो इस exercise के भी आपको 3-4 set लगाने हैं अगर आप 15 repetitions लगा पाते हैं तो आप 15 ही लगाएं मैं आपसे कहूंगी अगर आप 20 लगाएं लेकिन आपको मिनिमन लगाने हैं वह 15 लगाने ही हैं और 3-4 set आपको इसके complete करने हैं ध्यान रखेगा जब आप इसको करेंगे तो आपको अपने टमी में करना हैं ये देखिए वान, एक साथ अपने हाथों को और प्यारों के ऊपर लाएं और एक इस रही करते हूँ आपको 20 टाइम आपको एक साइट पर करना है और 20 लूसरी साइट पर करते हूए एक सेरे 5-例 बेठ करना है और इसको आपको काफी अच्छे इस exercise से आपका thigh fat भी reduce होगा, आपके अगर shoulder पे और आपके हाथों के नीचे की skin लटकी हुई है, तो आपको उसमें भी काफी अच्छे results मिलने वाले हैं, क्योंकि एक बहुत अच्छी exercise है, आपकी body को proper shape देगी exercise, तो इसके भी आपको 3-4 set ही लगाने हैं, चलिए next exercise थोड़ी स मुश्किल लग सकती है, बट डरिएगा मत, मैं आपको आसान तरीके से भी बताऊंगी, अगर आप इस तरह से hold रख पाएं, एक हाथ का सहारा लेते हुए, एक हाथ हवा में, यह आपको काफी अच्छा result देगी, आपके कमर के fat को reduce करने में, लेकिन कुछ लोग इस तरह से नहीं कर पाएंगे, अगर किसी की body heavy है, तो मैं दोनों तरीके से आपको बताऊंगी, आपको क्या करना है, इस तरह से अपने एक पैर का सहारा लिना और जमीन पर टिकाना है, और अपने जो अपनी body है, उसको उपर उठाना है, यहाँ पर 10 second तक hold रखें, और फिर आपने ज आपको कैसे करनी है, जो लोग पूरे पैर का सहारा लेकर कर रहे थे, वह इस तरह से दोनों पैरों के सहारी ही, अपनी body को उपर उठाएंगे, और नीचे की तरफ लिफ्ट करेंगे, और फिर उपर स्क्वीज करते वे पुश करेंगे पुश करेंगे इस तरह से, तो आज क एक्सराइजीज हमने complete कर ली हैं, I love you so much, मुझे पता है, आप मुझे बहुत प्यार करते हैं, So I hope guys कि आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगाओगा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को थमसब दे, वीडियो को जितना ज़ादा हो सके, शेयर करें, मैं डेली कोशिश करी हूँ कि अगर मैं आपको एड नहीं कर पाती, तो मैं आपकी जो रिक्वाइरमेंट है, उसके एकोडिंग ही वीडियो बनाओ, ताकि आप कही न कहीं से help लेके अपना way to use कर सकें, तो thank you so much आपने ये वीडियो पूरा देखा, और अगर next वीडियो आपको इस topic पे चाहिए comment box में डाल दीजीगा, और एक good news है, मैं teenagers के लिए बहुत अच्छ